मैं डक्टर प्रदीब कुमार खीचा, एसोशेट प्रोफेसर, डिपार्टम्ट आप बिजनस एडिनिसेशन, SMB, PG कॉलेज नाद द्वारा छात्रों, पिछले विभिन वीडियो लेक्शर के माध्यम से मैंने आप लिगों को सतन्त सहमती के विभिन आस्पेक्ट एक्स्प्रेंग किये थे, जिसमें उत्पिरन, अनुचित प्रभाव, कपट और मिथ्या और इनके बारें बदलाये गया था सतन्त सहमती का एक महत्मों आस्पेक्ट होता है गल्ती, सहमती किसी भी दर्शाय के नतिकत गल्ती से प्रीद नहीं होने चाहिए, सेक्शन 20 से लेकर 22 तक के पाविजन गल्ती अथ्वा, भूल अथ्वा, मिस्टिक के संदर में किये गहें, गल्ती का सामन्यार्त होता है ब्र अर्थार्त जब ठहराव के दोन ही पक्षकार किसी तत्तिके संदर में भ्रम होता है, तो ऐसा अनुभंद गल्ती से प्रेत अथ्वा प्रभावित समझा जाता है अनुभंद की वेत्ता के लिए ये जरूरी है कि अनुभंद की पक्षकारों के मद्धी मानसिक एक रुपता हो, अर्थार्थ अनुभंद की बात पर एक ही अर्थ से वो सहमत हो, किन्तु कभी-कभी अनुभंद की विभिन, अनुभंद की किसी आउशक तत्वे के विशे में अनुभंद की विभिन पक्षकार अलग-अलग अर्थ समझते हैं, जिसके परणाम सुरूप ऐसी अनुभंद केवल व्यर्थ नहीं नहीं, अपी तो व्यर्थ हो जाते हैं Section 70 के अंतिकत कहा गया है कि जब अनुभंद के दोनों पक्षकार अनुभंद के किसी आउशक तत्थी के विशे में गलती पर हो तो ऐसी स्तिती में सत्लत सहमती नहीं कही जा सकती है और अनुभंद व्यर्थ होगा देखिए इसके पूर्व जो सहमती की विविन आस्पक्ट आप लोगों को एक्सपन किये गया थे जिसमें उत्पीणन अनुचित प्रभाव कपड और मिथ्या और बतला गया था उसमें कहा था कि अगर सहमती उन चारों तत्थों से प्रेइथ है या चारों तत्थों में से जस्किसी भी तत्थों से प्रेइथ है तो ऐसा ठेरों पीरित-पक्षकार की चाहपर व्यर्ध नहीं होगा ऐसे ठेरों का एससे अनुभंद का प्रहृत्र प्रहृत्थरर की चाहपर दिरब practice करेगा किन्तो अगर कोई सहमती गल्ती से ब्रह्म से बूल से प्रेइथ है तो ऐसी कंडिशन के अंतिकर सेक्षन 22 के प्रभाव से ऐसा अनुभंद व्यर्थ होगा राजनियम के माध्यम से उसका प्रवर्टन नहीं करवाए जा सकता है। गलती दो प्रकार की होती है। एक कानून के संदर में मिस्टेक अफ लौ राजनियम के संदर में गलती है। और दूसरा विश्यवस्तु के संदर में गलती है। कानून के संदर में गलती को हम दो भागों में भग करते हैं। स्वधेशी राजनियम के संदर में गलती, देश के राजनियम के संदर में गलती और दूसरा विदेशी राजनियम के संदर में गलती। देखे प्रत्यक व्यक्ति जो देश के अंतकत निवास करता है देश में रहता है देश का नागरिक है उससे यह पिक्ष रखी आती कि देश में सभी प्रकार के कानूनों की उसको जानकारी हो अगर ठेराओ के पक्षकार देश के कानून के संदर में किसी प्रकार की भूल कर बैठते हैं तो ऐसी कंडिशन के अंतिकत ऐसा ठेराओ व्यट नहीं होगा इसके पीछे जो प्रमुक धारना है Ignorance of law is not excuse किसी भी दश्या के अंतिकत कानून के संदर में की गई गलती को शम्मिन नहीं किया दे सकता उसको माफ नहीं किया सकता हम कह सकते हैं कि Ignorance of law is not excuse but ignorance of fact is excusable अगर fact के संदर में गलती की गई है तो आसकूजिबल हो सकती है किन्तु देश के कानून के संदर में अगर पक्षकारों के दौरा किसी प्रकार की भूल की जाती है तो इस आधार पर अनुबंद को व्यर्थ गोशित नहीं किया जा सकता है किन्तु देश के व्यक्तों से ये अपक्षण नहीं रखी जा सकती है कि वो विदेशियों प्रक्षित कानून के बारे में भी जान कई रखे अगर ठहराओ के दोनों ही पक्षकार या ठहराओ के पक्षकारों की द्वारा विदेशी कानून के संदल में किसी प्रकार की भूल कर ली जाती है तो ऐसी कंडिशन के अंतिकत अनुभंद व्यर्थ होगा राजनिम की माध्यम से उसका प्रोड़तन नहीं करवा जा सकता क्योंकि भारत के बाहर प्रतित किसी कानून के बारे में जानकर रखने की अपिक्षा हमारा कानून नहीं करता है देश के कानून के जानकर रखने के अपिक्षा हमारा देश का कानून करता है इसलिए हम करते हैं ignorance of law is not excuse देश की कानून के संदर में कीगी गलती शम में नहीं होती और इस आधार पे अनुबंद को व्यर्ट गोशित नहीं करवाए जा सकता किन्तु विजदेशी कानून के संदर में अगर पक्षकार किसी प्रकार की भूल कर बाढ़ते हैं देखिए जब अनुबंद के दोनों ही पक्षकार अनुबंद के किसी आवशक तथी के संदर में गलती कर बैठते हैं तो ऐसा अनुबंद व्यर्ट होगा राज्यम के माध्यमसुस का प्रोड़तन नहीं करवाए सकता तथी संदरी गलती के संदर में मुख्य बात ये कि गलती अनुबंद के दोनों ही पक्षकारों के द्वारा की जाने चाहिए किसी अनुभंद को तत्ती की संदर में गलती के आधार प्रिवर्थ गोशित करने के लिए आवशक है कि अनुभंद के दोनों ही पक्षकार तत्ती के संदर में गलती पर हो। गल्ती अनुभंद के किसी आवशक तत्ति के संदर में होने चाहिए जो अनुभंद के लिए या ठराव के लिए अनिवारी हो आवशक हो और जो प्रतिफल को पूर्ण रुप से प्रभावित करती हो अब ऐसी आवशक तत्ति क्या हो सकते हैं विश्यवस्तो के अस्तित्य के संदर में हो सकता है विश्यवस्तो के पैचान के संदर में हो सकता है विश्यवस्तो के स्वामित के संदर में हो सकता है विश्यवस्तो की गुण के संदर में हो सकती है और विश्यवस्तो की मात्रा के स कि दोसी यूaci होती है इक डूई पक्षि और दूसी फक्षी जब थैराओ के दो नहीं पट्रशकार किसी महत्पुर। तत्थी के संदर पे गलती पर हो तो सेक्शन 20 के प्रभाव से धराबीस के प्रभाव से ऐसा ठेराव व्यर्थ होगा कानून के मादियम से प्रौर्टित नहीं करवा सकता मैंने भी आप लोगों को प्रकार बता है कि तत्थी संदर में गलती किसके सुर्पन हो सकती है देखिए इसमें सबसे पहली बाद मैंने आपने लोगों को बताए थी विशे वस्तु के संदर में आप जिस वस्तु विशेश के संदर में ठेराव करें ठेराव करते समय वह वस्तु अस्तु में नहीं लिए, माल लीजिएगा आपने गोदाम में रखे माल के संदर में थेराओ किया किन्तु गोदाम में आग रात्री के टाइम गोदाम में आग लगी जिसकी जान की धुनों ही पक्षकारों को नहीं है और संपुर्ण माल जलके इनस्ट हो गया यहाँ पर विशे वस्तू के अस्थित्त ने गलती हो ग़ी यह दोनों पक्षकार एगस पख़े ले हुगाई मतरका है। दो जहाज इंग्लेंड से रहुन नहों के भारत आने वाले थे एक जहाज ऑक्टूबर ने पहुंशने वाला था दूसरा जहाज दिसंबर के महा में पहुंशने वाला था पक्षकार एक पक्षकार समझ जाता कि ऑक्टूबर में आने वाले जहाज से उसको माल की सुपुर्द की जाएगी और दूसरा जाज का भावता कि दिसंबर में आने वाले जहाज से आने वाले माल से सुपुर्द की की जाएगी हमारा कारूं करता है कि दोनों ही पक्षकार विश्यवस्तों के पहचान के संदर में गलती कर बैठे हैं इसलिए ये ठेराओ विर्थ है राजनिम के माद्यम से इसका प्रावरतन नहीं हो सका टेकी सी प्रकार से विशवस्तु के स्वामित के संद्दर में गलती हो सकती है X Y को जमीन बेचने कात्हराव करता है X भी मानता है कि यह जमीन उसकी है Y भी यह समझ रहा है कि X की दोर जमीन बेच्ग thoroughly है उस पर स्वामित तो X का है किन्तु वास्तों के अंतिकत ये जमीन पट्टे की थी और एक निश्चित अउधी के पश्चाथ ये जमीन पर स्वामित्य सरकार का होने वाला था कानुने का यहां पक्षकारों की द्वारा विश्च वस्तु के स्वामित्य के संदर में गलती कली गई है इसलिए ठराओ व्यर्थ हो गया ठीक इसी पकार से विश्च वस्तु की गुण के संदर में गलती हो सकती है अब विश्च वस्तु की गुण के संदर में गलती हो सकती ह वहाँ पर गुण में बिन्निता हो सकती है अब गुणों में बिन्निता के संदर में एक उधान यहां पर बहुत महत्पुर है वह है निकोलसन बनाम विन का वाद बहुत महत्पुर है इसके अंतिकरत कुछ रुमालों की दिलामी की जाई थी और उन रुमालों के पर चार्स ब माल वास्तों में George की संपती थी, बेषनी वाला पक्षकार में मान रहे था, चार्ज की संपती है जबकि और खईनी वाला पक्षकार में मान रहे था कि इसमें Charles का चित्र अंकी थै इसलिए ही संपती Charles किये dóna ही पक्षकारों विश्यवस्तु की मात्रा की संदर में गलती कर लिए, कानुने का ये ठेराओ व्यर्थ है, राजन्यम की मात्रा की संदर में गलती कर सकते हैं, विश्यवस्तु की मात्रा की संदर में गलती क्या होगी, एक्स पक्षकार मन रहा है कि बेचे जाने वाले माल, जिस कार्टून की माल वजन पांच किलो है। भी हो सकती है आब विशेवस्तू के मुली के संदर में है गलती किया कि एकस्ट पक्षकार जो संपते बीची आ रही है उस संपत्थी चारसोगी सुरूपह किया और लिखते समय वहां लिख दिया गया 240 रुपए दोनुहीं पक्षकारों गल्ती कलती, 420 रुपए कि मुल्य का निर्धान किया गया और लिखने में 240 हो गया, हमां कानुन कहता है कि विश्य वस्तु के मुल्य के संदर में यहाँ पक्षकारों के तुरह गल्ती कल लिए कि अनुभंद ठहराव व्यर्त माना जाएग तो यह विवन प्रकार की गल्ती पक्षकारों के द्वारा की जा सकते हैं, अगर यह गल्ती दोनुहीं पक्षकारों के द्वारा की जाती है, दी पक्षी गल्ती होगे, दी पक्षी गल्ती के आधार पर ही ठहराव को व्यर्त गोशित करवाया जा सकता है, ठहराव व्यर्त कोऊचित नहीं करें सकता एक अनुभंद कर एक पक्षका अंतत्य पर अत्रद के संद्र में गलती करता है तो उसे एक पक्षी गलती के प्रवर्तन काून के डेम करता है और वैद होगा तो फिस अधारinkा आधार पे ठराव को व्यर्थ गोशित करवाया जा सकता है, यदि अनुबंद का एक पक्षकार अनुबंद में कोई मिथ्य वणन या कपड करता है और दूसरा पक्षकार उसे मिथ्य वणन या कपड के कान कोई तच्छी के संदर में गलती कर बैठता है, तो वह अनुबंद व्यर्थ हो सकता है, अनिता नहीं, एक पक्षकी गलती के आधार पे अनुबंद को सामनी रुपे व्यर्थ गोशित नहीं किया जा सकता है, यह हमारा कानुन के संदर में स्पष्ट करता है, तो अभी जो बाती में आप लोगों को अच्छी दिन की थी, कि जब अनुबंद क कि दोनी पक्षकार किसी अनुबंद की विशेश आउशक तत्ति के संदर में गलती करते हैं, तो अनुबंद व्यर्थ होगा, व्यर्थ नहीं होगा, गलती के आधार पर किसी भी अनुबंद को व्यर्थ गोशित करने के लिए, के लिए अनुबंद की दोनी पक्षकार गलत पर उने चीए और गलती किसी आवशक क्रत्थे के संदर में होने चीजिए जो कि अनुभंद की विश्य वस्तू को प्रभावित कर सकती है जारा 21 की अंत्यकत इस बात को सपश्ट किया गया कि भारत में प्रस्रित कानुन के संदर में की कि गलती के आधर पर अनुभंद को व् या अनुभंद के पक्षकारों की दौरा विदेश में प्रतित राजन्यम के संदर में गलती के गहिए तो ऐसा अनुभंद व्यारत नहीं होगा राजन्यम की माध्यम से उसका प्रवाटन संभव नहीं हो सकेगा ये विवन बातें धारा 20, 21 और 22 की मैंने आप लोगों को इ इस लेक्षर के माध्यम से एक्स्प्रिंग किया है ये सभी पांचों तत्रों जो पिछले में ने तीन लेक्षर की दौरा एक्स्प्रिंग की थे वो सतन सहमती से संबन देते हैं उत्पीडन अनुचित प्रभाव कपट और मिठ्वणन से प्रेत सहमती में ठहराओ प्रित करनी नहीं होगा किन्तो अगर प्रक्षकार किसी महत्मुन तर्थी के संदर में एक पक्षी गल्ती करते हैं तो इस आधार पर ठहराओ को व्यर्थ गोशित नहीं किया जा सकता है तो भी इस आधार पर ठहराओ को व्यर्थ गोशित नहीं किया जा सकता है थैंक यू